नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा reasoning के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे, चाहे आप रेलवे की एग्जाम देंगे या SSC की एग्जाम देंगे या UPSSSC या अदर, दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो ये प्रश्न दोस्तों आपको सभी परीक्षाओं में देखने को मिलेंगे। जो दोस्तों बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, रिपीट करते हैं, उन्हीं प्रश्नों को इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और दोस्तों इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं reasoning के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है आपका सीरीज से है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार ये दोस्तों ये प्रश्न पूछा जा चुका है। देखिए प्रश्न है दोस्तों, इस श्रृंखला में अगली संख्या कौन सी होगी। ठीक है, सीरीज में पूछ रहा है कि अगली संख्या कौन सी होगी, यानी प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे है ना, यहीं पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। इसके लिए दोस्तों क्या करते हैं, सीरीज के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए पहले हम सीरीज के संख्याओं को देखते हैं ध्यान से, सीरीज की संख्याएं कैसे आगे बढ़ रही है या घट रही है या कितने बढ़ रही है कितने घट रही है। ठीक है, तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पे दो है, उसके बाद दस, उसके बाद छब्बीस, उसके बाद पचास, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह पे बताना है। ठीक है, तो ये क्या है दोस्तों, क्रमशः आगे बढ़ रही है। अब देखेंगे दोस्तों ये कितना कितना आगे बढ़ रहा है। दो से दोस्तों कितना बढ़ा है, दो से बढ़ा है आठ, दो से दस हो गया तो यानी कितना बढ़ा है दोस्तों, आठ की वृद्धि हुआ है। दस से क्या हुआ है दोस्तों, छब्बीस हुआ है, कितने की वृद्धि हुआ है। ठीक है, ऐसे आपको देखना होता है। दस से छब्बीस हो गया, यानी कि छब्बीस आप चाहें तो दस घटा सकते हैं तो क्या हो जाएगा, सोलह, सोलह की वृद्धि हुआ है। छब्बीस से दोस्तों पचास हुआ है, कितने की वृद्धि हुआ है, पचास से छब्बीस घटा लेंगे तो आंसर आ जाएगा चौबीस, चौबीस की वृद्धि हुआ है। यानी ये दोस्तों कैसे बढ़ रहा है, आठ बढ़ा है, उसके बाद सोलह, उसके बाद चौबीस, उसके बाद क्या बढ़ेगा, यानी आठ के मल्टीप्लाई में बढ़ रहा है। आठ एकम आठ, आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौको बत्तीस, आगे क्या हो जाएगा दोस्तों, बत्तीस बढ़ेगा, यानी कितना बढ़ेगा दोस्तों, बत्तीस। पचास में दोस्तों बत्तीस जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बयासी हो जाएगा। यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पे कौन सी संख्या आएगी दोस्तों, एटी टू। एटी टू किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर डी में आपको दिख रहा होगा। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को समझ गए होंगे। ये रहा दोस्तों आसान क्वेश्चन, लेकिन बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हमेशा पूछा जाता है इस टाइप के प्रश्न। डाइस से है, खुला पासा ऐसे दे देता है और विपरीत पूछता है। ठीक है, तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले प्रश्न पढ़िए, इसको बहुत ही आसान तरीका बता रहा हूं, समझिएगा। कह रहा है प्रश्न, चित्र में दिखाए गए सीट के अनुसार एक बॉक्स बनाया जा सकता है, बॉक्स बनाया जा सकता है। बॉक्स में गुणे यानी मल्टीप्लाई की विपरीत सतह पर कौन सा अक्षर होगा। जो मल्टीप्लाई का सिंबल है ना गुणे की, इसकी विपरीत सतह पूछ रहा है। ये सम सिंबल आपको कहाँ दिख रहा है, देखेंगे ये दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है ना, ये सीट में यहाँ पे दिख रहा है ना, इसी के विपरीत पूछ रहा है। तो दोस्तों विपरीत होता कौन है पहले आप जान लीजिए। देखिएगा डाइस कैसे होता है, देखिएगा थ्री डी डाइस मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। ठीक है, डाइस ऐसे होता है, कैसे होता है, ऐसे देखिएगा बना रहे हैं, डाइस भी बनाना सीख लीजिए। देखिए ऐसे होता है। डाइस आपका कैसे होता है, ऐसे होता है, ठीक है, डाइस ऐसे होता है। अगर जो दोस्तों इधर हम कहें दाहिने वाले साइड पे एक नंबर लिखा रहे, सामने वाले पे दो और इस साइड वाले लिखा रहे तीन, यानी जो दिख नहीं रहा है इधर लेफ्ट साइड में, ठीक है, यहाँ पे थ्री लिखा रहे, तो क्या होगा दोस्तों, विपरीत कौन होगा, एक का विपरीत इधर वाले का विपरीत कौन होगा, इधर वाला होगा ना, यानी एक का विपरीत कौन होगा, तीन। क्यों? क्योंकि यहाँ का विपरीत ऐसे होगा एक दो तीन, यानी कि तीसरा विपरीत हो जाएगा। अगर जो ऊपर एक लिखा रहे, बीच में दो रहे, तो नीचे क्या होगा दोस्तों, तीन, यानी कहने का मतलब है ऊपर वाले का विपरीत कौन होगा, ये, यानी कि प्रत्येक तीसरा जो दोस्तों फलक होता है ना वो क्या होता है, विपरीत होता है, ठीक है। ये चीज समझ गए ना। अब देखिए क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, ये चीज समझाने के लिए आपको यहाँ पे बनाया हूँ, ठीक है। बस एक बार समझ जाएंगे तो आपको बनाने की जरूरत नहीं है, बस समझना है। देखेंगे दोस्तों, जब आपको ऐसे फिगर दिखे, ठीक है, खुला पासा, ठीक है, सीट के अनुसार ऐसे दिखा दे, तो आप क्या करेंगे दोस्तों, जो बड़ा वाला दिख रहा हो, यानी कि ऐसे जिसमें जो लंबा दिख रहा है ना, इसको इसको हम लेंगे और तुरंत आंसर कैसे मिलेगा। देखिएगा यहाँ पे हम लिखेंगे दोस्तों, ये एक नंबर है, ये दो नंबर है और ये तीन नंबर है, तो एक का विपरीत कौन होगा, तीन, यानी कि माइनस का क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस का विपरीत हो जाएगा भाग वाला, माइनस का दोस्तों क्या हो जाएगा, भाग वाला विपरीत हो जाएगा। और यहाँ पे देखिएगा अब बचा है ये दो ना दोस्तों, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एक, ये दो, ये तीन। अब देखेंगे दोस्तों ये गुणे का दोस्तों है ना विपरीत क्या हो जाएगा, ये वाला, यानी कि एक का विपरीत तीन, ऐसे समझिएगा। अभी अब और, और, और आसान आपको बता रहा हूँ, ठीक है, और अभी बहुत ही अच्छे से समझा रहा हूँ, समझिए। देखिए ये गुणे का क्या हो जाएगा दोस्तों, ये गुणे का हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा, गुणे का हो जाएगा स्टार, गुणे का क्या हो जाएगा, स्टार वाला विपरीत हो जाएगा। अब जो दोस्तों बच गया है, ये प्लस बच गया है और इधर क्या बचा है, ये हैज वाला जो बचा है, ये प्लस का ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्तों, ये प्लस का विपरीत क्या हो जाएगा, ये जो हैज वाला आपको दिख रहा है ना हैशटैग, ये आपका क्या हो जाएगा, आपका इसका विपरीत हो जाएगा, ठीक है। तो इसका इसमें पूछ क्या रहा है दोस्तों, गुणे की विपरीत पूछ रहा है, तो गुणे के विपरीत ये स्टार, स्टार किस ऑप्शन में दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर सी में, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे। अब एक बार और समझाता हूं, देखिएगा बिना पेन उठाए आपको कैसे समझना है। देखिए इसका विपरीत माइनस का क्या हो जाएगा, ये एक दो तीन गिनेंगे, फिर उसके बाद से दोस्तों ये गुणे का क्या हो जाएगा, एक दो तीन ऐसे गिनेंगे, ये वाला हो जाएगा, गुणे का स्टार हो जाएगा। और जो दोस्तों बच गया है उसका क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। तो इसमें पूछ रहा है दोस्तों गुणे का, तो गुणे का क्या हो जाएगा, स्टार हो जाएगा, स्टार ऑप्शन नंबर सी में आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों बस वन टू थ्री काउंट करेंगे, तुरंत आंसर दे देंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, तीसरा प्रश्न वेन डायग्राम से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। देखिए प्रश्न कह रहा है दोस्तों, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताएं। दोस्तों लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में दो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो बहुत बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, तो लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। देखिए प्रश्न कह रहा है पुलिस, चोर, अपराधी, ठीक है, किसका वेन आरेख बताना है, किसका वेन आरेख बनाना है, पुलिस, चोर, अपराधी। दोस्तों आपको वेन डायग्राम से रिलेटेड प्रश्न पहले भी कराया हूं और पहले भी बता चुका हूं और फिर से बता रहा हूं। दोस्तों वेन डायग्राम के प्रश्न आपके पेपर में कभी भी आए तो उसमें जो शब्द दिए रहते हैं, जो शब्द दिए रहते हैं उन्हीं शब्दों पर विचार करना होता है कि वे एक दूसरे से कैसे संबंधित है। बस ये चीज़ आप पता लगा लेंगे तो उसका आंसर तुरंत आपको मिल जाता है। तो इसमें कौन कौन से शब्द दिए गए हैं दोस्तों? पुलिस है, चोर है, अपराधी है। अब यही देखना है दोस्तों कि ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो चोर होते हैं क्या होते हैं? अपराधी होते हैं, यानी एक अपराधी का सर्कल होगा और इसके अंदर क्या आ जाएंगे दोस्तों? चोर। चोर क्या होता है? एक अपराधी होता है। क्या करता है? अपराधी तो करता है चोरी करके, ठीक है। तो चोर क्या होता है? अपराधी होता है, यानी अपराधी के अंतर्गत क्या आ जाएगा दोस्तों? चोर। अब पुलिस दोस्तों क्या होता है? चोर होता है कि अपराधी होता है? आप दिमाग में सोचेंगे थोड़ा सा तो कहेंगे ना चोर होता है ना ये अपराधी होता है। पुलिस क्या होता है? ना चोर होता है ना अपराधी होता है। तो इसलिए दोस्तों क्या हो जाएगा? पुलिस का सर्कल अलग बन जाएगा। अब देखेंगे दोस्तों इस टाइप से आपको कहाँ पे दिख रहा है, वेन डायग्राम इस टाइप से किस ऑप्शन में दिख रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए में देखेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और ये प्रश्न दोस्तों बहुत बार पूछा जा चुका है, एक बार और देख लीजिएगा क्या है इसमें, अपराधी, चोर, पुलिस, ठीक है। तो ये अपराधी का हो जाएगा और इसके अंदर चोर आ जाएगा और पुलिस क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा। पुलिस ना तो चोर होता है ना अपराधी होता है, इसलिए ये अलग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों बता दूं दोस्तों आपके लिए एक Pancham Publisher की ये बहुत ही अच्छी E-Book आई है। दोस्तों ये E-Book आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप रेलवे ntpc की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे दोस्तों, या यूपी ट्रिपल एस सी या अदर कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे, तो सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट E-Book है। दोस्तों इस E-Book में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। दोस्तों इस E-Book में दस प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा प्लस दस वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों एक लाइन में क्वेश्चन दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या हुआ दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो इस E-Book को लेकर आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगा। दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो पिछली परीक्षाओं में बहुत बार रिपीट कर चुके हैं। दोस्तों Pancham Publisher ने इसकी कीमत एक सौ पचास रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने में दोस्तों ये E-Book आपको मात्र पच्चीस रुपए मिल जाएगी। इस E-Book को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, उस लिंक के थ्रू दोस्तों इस E-Book को आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये E-Book है पीडीएफ नोट्स की तरह आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी, आप मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। अगर दोस्तों आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है तो Pancham Publisher दोस्तों यहाँ कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। दोस्तों इस E-Book को मैं खुद देखा हूँ, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं काफी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस E-Book को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों अगला क्वेश्चन, चौथा प्रश्न तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है इस टाइप का प्रश्न, तो इसे कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए प्रश्न चौथा कह रहा है यदि छह सौ चौरासी बराबर एक सौ बत्तीस और नौ सौ सत्तर बराबर पाँच सौ छियालीस हो तो यानी कि चार सौ प्लस चार सौ अठहत्तर प्लस छः सौ नौ बराबर क्या होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह है। तो इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों कैसे सॉल्व करते हैं समझिएगा। यहाँ पे हम ये नहीं देखेंगे ना कि ये छः सौ चौरासी को एक सौ बत्तीस कैसे लिखा है, यानी कि क्या घटाया है क्या जोड़ा है, ठीक है, ऐसे नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जब आप देख रहे हैं चार सौ अठहत्तर, जो देखिए चार सौ अठहत्तर में कौन कौन सी संख्या है, चार है, सात है, आठ है। छः सौ नौ में क्या है, छः है, जीरो है, नौ है, ठीक है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पे चार सौ अठहत्तर में यहाँ चार है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सात यहाँ पे दिख रहा है, आठ यहाँ पे, यानी चार सौ अठहत्तर में जो संख्या मौजूद है वो दिख रहा है। और यहाँ पे छह सौ नौ में यहाँ देखेंगे छः यहाँ पे है और जीरो यहाँ पे है, नौ यहाँ पे, यानी ये सभी संख्याएं जब दिखे तो क्या किया जाता है, हम इन्हीं में देखेंगे कि किसके लिए क्या लिखा है, समझिएगा। देखिएगा यहाँ पे चार सौ अठहत्तर में क्या है दोस्तों, चार सौ अठहत्तर में चार है, चार कहाँ पे है दोस्तों, चार यहाँ पे छह सौ चौरासी में, चार के लिए क्या लिखा है दोस्तों, दो लिखा है, ठीक है, ये दो ऐसे लिखेंगे, समझिएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से समझा रहा हूं आपको। यहाँ पे चार के लिए क्या लिखा है दोस्तों, दो लिखा है। उसके बाद क्या है दोस्तों, सात है। उसके बाद क्या है, सात। सात के लिए क्या लिखा है, सात कहाँ है दोस्तों, नौ सौ सत्तर में, यहाँ सात, सात के लिए लिखा है दोस्तों चार, तो इसको लिख देंगे हम क्या, चार। सात के लिए क्या लिखा है, चार लिखा है, तो चार लिख देंगे। फिर क्या है दोस्तों, फिर है आपका आठ, फिर क्या है आठ, आठ के लिए क्या लिखा है दोस्तों, आठ यहाँ पे बीच में है, इसके लिए क्या लिखा है दोस्तों, तीन लिखा है, तो हम लिख देंगे इसके लिए तीन। समझ रही है, अच्छे से समझते हुए चलिए। यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों, आठ के लिए क्या लिखा है, आठ के लिए तीन, तो हम लिख देंगे तीन। फिर उसके बाद दोस्तों आगे क्या है, यहाँ पे प्लस है तो प्लस लगा लेंगे, ठीक है, यह वाला जो प्लस वाला सिंबल है तो इसके लिए हम प्लस कर दिए। फिर क्या है दोस्तों, फिर है आपका छः, छः के लिए क्या लिखा है, छः के लिए देखेंगे दोस्तों पहले पे है, छः के लिए एक लिखा है, तो हम लिख देंगे इसके लिए एक, क्या लिख देंगे, एक लिख देंगे। उसके बाद क्या है दोस्तों, जीरो है, जीरो कहाँ है दोस्तों, नौ सौ सत्तर में जीरो यहाँ पे आपको दिख रहा है, जीरो के लिए क्या लिखा है, छः लिखा है, तो हम लिख देंगे छः। जीरो के लिए क्या लिखा है, छः लिखा है, तो छः लिख देंगे। उसके बाद क्या है दोस्तों, नौ है, नाइन है ना, नाइन के लिए क्या लिखा है दोस्तों, नाइन के लिए यहाँ पे देखेंगे तो फाइव लिखा है, क्या लिखा है दोस्तों, नौ के लिए पाँच, तो यहाँ लिख देंगे पाँच। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम जोड़ लेंगे, दो सौ तैंतालीस और एक सौ पैंसठ जोड़ लेंगे, तो ये पाँच तीन क्या हो जाएगा दोस्तों, आठ हो जाएगा, छः चार दस हो जाएगा, दस का जीरो हासिल एक, दो एक तीन एक चार, इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, चार सौ आठ हो जाएगा। चार सौ आठ किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे। ये किस टाइप के दोस्तों प्रश्न रहा, जब ये संख्याएं दोस्तों इधर मौजूद रहे तो हम क्या करते हैं दोस्तों, उसी को देख लेते हैं उसके लिए क्या क्या लिखा है, उसी प्रकार से लिख के जोड़ दिए, तुरंत इसका आंसर आ गया। ये प्रश्न दोस्तों बहुत बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। आगामी आपके कभी भी दोस्तों इस टाइप का प्रश्न आएगा तो मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्न है। आप पांचवा प्रश्न देखने से पहले बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ में वीक हैं, मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और Chapter Wise दोस्तों पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए मैं एक चैनल बना हूं जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। दोस्तों आप उस चैनल पर जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि दोस्तों वहाँ पे मैं जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो दूँ उसको आपको नोटिफिकेशन मिले। वहाँ पे दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। कुछ दिनों में दोस्तों जब वहाँ मैथ आपकी कंप्लीट हो जाएंगी तो आप भी दोस्तों मैथ के प्रश्नों को सेकेंडों में सॉल्व करने लगेंगे बिना पेन उठाए। तो मैथ में आपको थोड़ी सी भी दोस्तों प्रॉब्लम होती है तो उस चैनल पर जरूर जाए, जिसका लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। देखिएगा दोस्तों अब पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा जा चुका है। देखिए प्रश्न कह रहा है यदि सितंबर का मान चौवन है, जनवरी का मान बयालीस है और दिसंबर का मान अड़तालीस है तो अगस्त का मान क्या होगा। इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं और ये रिपीटेड प्रश्न है। देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं दोस्तों, हम इसको नंबरिंग नहीं करेंगे, यस कितने नंबर पे आता है, ई कितने नंबर पे आता है, पाँच ई, और उसके बाद से पी कितने नंबर पे आता है, ये सब आपको नहीं करना है इस टाइप के प्रश्नों को। देखिएगा इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। ये हम देखेंगे जो दोस्तों ये सितंबर दिख रहा है ना, ये इस सितंबर में कितने आपके अक्षर हैं, कितने अक्षर यानी लेटर कितने हैं। तो ये देखिए सितंबर में one two three four five six seven eight nine, कितने हैं, नाइन, यानी कि नौ है। नौ को क्या लिखा है दोस्तों, समझिएगा एक बार यहाँ समझा रहा हूँ। ये नौ को दोस्तों क्या लिखा है, ये नौ को लिखा है चौवन, ठीक है, ये नौ को लिखा है चौवन, ऐसे समझिएगा। जनवरी है ना, जनवरी में कितने दोस्तों लेटर हैं, one two three four five six seven, कितने हैं दोस्तों, सेवन है, यानी कि ये सात को दोस्तों क्या लिखा है, ये सात को लिखा है बयालीस, क्या लिखा है सात को बयालीस, समझिए। फिर आगे देखिए क्या है दिसंबर, ये दिसंबर में देखेंगे दोस्तों कितना है, one two three four five six seven eight, यानी कितने हैं एट, यानी कि आठ है। ये आठ को दोस्तों क्या लिखा है, आठ को लिखा है अड़तालीस। अब आगे क्या है दोस्तों अगस्त, one two three four five six, अगस्त में कितने हैं छः। अब ये छः को क्या लिखेगा आपको बताना है। तो देखेंगे दोस्तों ये नौ को चौवन कैसे लिखा है। अगर दोस्तों नौ में हम मल्टीप्लाई कर दें यानी गुणा कर दे दोस्तों छः से, नौ छः के चौवन, सात में भी दोस्तों छः से गुणा कर दे तो सात छः के बयालीस, आठ में भी दोस्तों हम छः से गुणा कर दे तो आठ छः के अड़तालीस। समझ रहे हैं ना, ये कर क्या रहा है, सभी संख्याओं को क्या कर लिया है, काउंटिंग कर लिया है कि कितने इसमें अक्षर मौजूद है और उन अक्षरों की संख्याओं से क्या कर दे रहा है दोस्तों, छः से गुणा कर दे रहा है। अगस्त में आपका कितना हुआ छः, अब इसमें छः में छः से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों छत्तीस। इसका आंसर क्या होगा, छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी में। आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा जा चुका है। ये क्या किया है दोस्तों, अब एक बार और समझाता हूं, देखिएगा शॉर्टकट में। टोटल अक्षर काउंट किए कितने आपको मिला, नौ मिला, नौ से गुणा कर दिए छः, नौ छः के चौवन। इसमें कितना मिला, सात मिला, सात में गुणे छः, सात छः के बयालीस। इसमें कित क्या मिला दोस्तों, आठ अक्षर मिला, आठ छः के अड़तालीस। इसमें कितना मिला दोस्तों, छः, छः गुणे छः, छः छः के छत्तीस। इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस टाइप के प्रश्न कभी भी आपके परीक्षा में पूछा जाएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का प्रश्न रहा। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। अगर दोस्तों आपको किसी चैप्टर में विशेष रूप से प्रॉब्लम होती है, उस चैप्टर का नाम भी नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस चैप्टर भी मैं बहुत जल्द कंप्लीट करा दूंगा। और दोस्तों रेलवे के एग्जाम के लिए मैं बहुत जल्द ही आपके क्रैश कोर्स लाने वाला हूँ, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। तो अगर जो आप रेलवे एग्जाम के फॉर्म भरे हैं तो आप नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा, और भी किसी एग्जाम के लिए फॉर्म भरे हैं तो उसे भी आप दोस्तों जरूर कमेंट कीजिएगा। और दोस्तों आपने टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। टेलीग्राम पे दोस्तों मैं समय समय पे वीडियो भी प्रोवाइड कराता रहता हूँ और सारे वीडियो को आपको लिंक भी मिल जाएगी। और दोस्तों आपको ये सब प्रश्न अच्छे लगे हैं, समझ में आए हैं, तो इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें मोटिवेट जरूर करें। लाइक वाला दोस्तों सिंबल इस टाइप से नीचे बना होगा, वहां पे आप प्रेस कर दीजिएगा। शेयर वाला दोस्तों सिंबल इस टाइप से बना होगा, वहां पे प्रेस करके दोस्तों फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो उस ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोस की डेली नोटिफिकेशन नहीं मिलती है, नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से सब्सक्राइब लिखा हुआ दोस्तों, वहां पे आप क्लिक करके दोस्तों चैनल के साथ जुड़ जाइए। क्लिक करके क्या करेंगे दोस्तों, सब्सक्राइब पे क्लिक करेंगे और बगल में दोस्तों बेल आइकन का सिंबल बनेगा। दोस्तों ये नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है, इसे प्रेस करके ऑन कर लेंगे तो ये ऐसे दिखने लगेगा। जब ये दोस्तों ऐसे दिखेगा तो आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन यानी आप तक मैसेज आएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।